जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिरकार csk और किंग्स इलेवन Punjab के बीच में जो मुकाबला खेला गया उसी के बारे में, और साथ में मुकाबले का वीडियो भी पूरा देखेंगे, तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा इस वीडियो में अंत तक। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी धोनी के फैन हैं तो अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और साथ में हमारे चैनल RS news को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दबाना, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें सीजन के अठारहवें मुकाबले में Chennai Super Kings का सामना किंग्स इलेवन Punjab से हुआ, जहां पर पंजाब के कप्तान kl rahul ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। तो वहीं पंजाब ने कप्तान kl rahul के अर्धशतक के दम पर निर्धारित बीस ओवर में चार विकेट पर एक सौ अठहत्तर रन बनाए थे और इसी तरीके से Chennai के सामने एक सौ उनासी रनों का लक्ष्य रखा था। तो वहीं Chennai के खिलाफ पारी की शुरुआत करने के लिए नियमित kl rahul और mayank agarwal की जोड़ी मैदान पर उतरी, जहां पर कसी हुई गेंदबाजी के आगे दोनों ने ही पावर प्ले में छियालीस रन जोड़े। तो वहीं नौवें ओवर की पहली गेंद पर मयंक को पीयूष चावला ने छब्बीस रन पर खेल रहे mayank agarwal को सैम क्यूरन के हाथों कैच आउट करवाया। तो वहीं पंजाब का दूसरा विकेट मनदीप के रूप में गिरा, जहां पर रविंद्र जडेजा ने ambati rayudu के हाथों सत्ताईस रन पर कैच करवाया। तो वहीं पंजाब की टीम को तीसरा झटका nicholas pooran के तौर पर लगा, जो कि सत्रह गेंदों में तैंतीस रन बनाकर खेल रहे थे और इन्होंने शार्दुल ठाकुर की गेंद पर रविंद्र जडेजा के हाथों कैच थमाया। तो वहीं आज के इस मुकाबले में कप्तानी पारी खेल रहे kl rahul बावन गेंदों में तिरसठ रन बनाकर शार्दुल की गेंद पर विकेट के पीछे खड़े ms dhoni को कैच दे बैठे। तो वहीं यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल ने सात गेंदों में ग्यारह रन बनाए और सरफराज खान नौ गेंदों का सामना करते हुए चौदह रन बनाकर नाबाद रहे। तो वहीं फिर इसी के जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी Chennai Super Kings की टीम, जहां पर Chennai की टीम को Faf Du Plessis और Shane Watson ने काफी अच्छी शुरुआत दिलाई। हालांकि दोनों ही बल्लेबाजों ने शुरुआत में तो आकर काफी धीमी पारी खेली और दोनों ने अपनी आंखें जमाने की कोशिश की, क्योंकि पिछले कुछ मुकाबलों में दोनों ही बल्लेबाज शुरुआत में आके तुरंत आउट हो जा रहे थे। तो आज के इस मुकाबले में इनकी अहम पारी खेलना काफी ज्यादा जरूरी था csk के लिए। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही बल्लेबाजों ने पावर प्ले में बिना ही विकेट गंवाए साठ रन जोड़े और इसके बाद अपने अपने अर्धशतक पूरे किए। तो वहीं Watson ने इस मुकाबले में इकतीस गेंदों पर नौ चौके और एक छक्का लगाकर अपनी हाफ सेंचुरी पूरी की और वहीं Faf Du Plessis ने तैंतीस गेंदों में सात चौके लगाकर अपने पचास रनों के आंकड़ों को छुआ। तो इसमें दोस्तों इन दोनों ही बल्लेबाजों ने शानदार बल्लेबाजी कर कर आज के इस मुकाबले में Chennai की टीम को पूरे दस विकेट से जितवा दिया है। तो वहीं दोस्तों Shane Watson ने तिरपन गेंदों में तिरासी रनों की शानदार पारी खेली, वहीं Faf Du Plessis ने तिरपन गेंदों में सतासी रनों की पारी खेली और अपनी इस पारी के दौरान दोनों ही खिलाड़ियों ने ग्यारह ग्यारह चौके लगाए और Shane Watson ने तीन छक्के और Faf Du Plessis ने एक छक्का लगाया। तो आपका इन दोनों के ही बारे में क्या ख्याल है और आप इन दोनों के परफॉर्मेंस को देखते हुए इन्हें दस में से कितने अंक देना चाहोगे? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई ये जानकारी जरूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर करना मत भूलिएगा। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दबाना, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम ऐसी ही जानकारियां और अपडेट सबसे पहले और सबसे तेज देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।